दोस्तों, क्या आप ये जानते हैं भारत में साढ़े सात करोड़ से भी ज़्यादा diabetes पेशेंट्स हैं। इंडिया में हर छः में से एक व्यक्ति को diabetes है। क्या आप या आपके पहचान वाले किसी व्यक्ति को diabetes है? तो एक बात याद रखिए, दुनिया की हर परेशानी आपकी हिम्मत के आगे घुटने टेक देती है। मैं डॉक्टर सुमित श्रीवास्तव आज आपको पांच ऐसे शस्त्रों के बारे में बताना चाहता हूं जिनकी मदद से आप केवल diabetes से लड़ ही नहीं सकते बल्कि एक स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। आप अगर हमारी ये लिस्ट देखें तो आप ध्यान देंगे कि treatment का नंबर काफ़ी नीचे है। इसका मतलब है treatment को छोड़कर काफ़ी कुछ चीज़ें हैं जिनकी मदद से हम diabetes से लड़ सकते हैं। मेरे ये इंस्ट्रक्शंस केवल टाइप टू diabetes के लिए ही नहीं बल्कि काफ़ी हद तक टाइप वन diabetes और जेस्टेशनल diabetes पेशेंट्स के लिए भी काम में आएंगे। बढ़ते हैं हम हमारे पहले वेपन की तरफ, जो है regular physical activity. American Diabetic Association और आरएसएसडीआई इंडिया के निर्देश के अनुसार मात्र डेढ़ सौ मिनट की सिंपल एक्टिविटी हफ्ते में एक बार करने से, जिसका मतलब है सिर्फ 20 मिनट्स की फिजिकल एक्टिविटी अगर हम दिन में करें तो हम हमारी diabetes को काफ़ी कम कर सकते हैं। इसके साथ साथ इंसुलिन सेंसिटिविटी बढ़ा सकते हैं, जो टाइप टू diabetes का एक अहम पहलू है। इसमें सबसे बड़ा जो फ़ायदा होता है वो है diabetes की वजह से जो कॉम्प्लिकेशंस हमारे हार्ट, हमारे किडनी, हमारे पैर को, नसों को हो सकते हैं, उसको हम कम कर सकते हैं। और अगर आपने देखा है, थोड़ी भी फिजिकल एक्टिविटी रेगुलर बेसिस पे करने से हमारी मसल स्ट्रेंथ बढ़ती है, हम एक्टिव रहते हैं और दिन भर फ्रेश रहते हैं। क्या आप जानते हैं हिपोक्रेटिस ने क्या कहा है? Walking is man's best medicine, so we should really use it as a medicine. हमारा दूसरा वेपन है डाइट। डाइट का नाम सुनते ही बहुत कम लोग एक्साइट होते हैं। डाइटिंग का नाम सुनते ही लोगों को या तो फ्रस्ट्रेशन होता है, या तो मायूसी आती है, या कुछ लोगों को गुस्सा भी आता है। diabetes पेशेंट्स अमूमन हमारी प्रैक्टिस में हमसे सिंपल क्वेश्चंस पूछते हैं कि क्या मैं मैंगो खा सकता हूं, क्या मैं आइसक्रीम खा सकता हूं, क्या मैं केक खा सकता हूं। मैं उनसे कहता हूं कि अगर आप लिमिट में ये सब चीज़ें खाएं तो डेफिनेटली खा सकते हैं। प्राइमरीली हमारी कोशिश ये होती है हमारे पेशेंट्स को बताने के लिए कि diabetes में आपका डाइट एक कॉम्बिनेशन होना चाहिए जिसमें adequate amount of carbohydrate, adequate amount of protein और एडिक्वेट अमाउंट ऑफ फैट हो। मेरे diabetes पेशेंट्स को मैं हमेशा ये सजेशन देता हूं कि कुछ चीज़ों को अवॉइड करना है और कुछ चीज़ें रेगुलर बेसिस पर लेनी है। किन चीज़ों को हम ले सकते हैं diabetes में, मैं सजेस्ट करता हूं आप nuts, vegetables, fruits with low glycemic index. Patient अगर नॉनवेज फूड खाते हैं तो थोड़ी मात्रा में चिकन, फिश कम तेल में बनाए हुआ डेफिनेटली ले सकते हैं। कुछ चीज़ें जिन्हें हमें अवॉइड करना है वो है packaged food, chocolates, cold drinks. हमें तेल का इंटेक खाने में कम से कम रखना है। सॉल्ट चार से पाँच ग्राम पर डे से ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
अपने खाने में कम तेल का इस्तेमाल कीजिए और अपना खाने वाला ऑयल रेगुलर बेसिस पे चेंज करना ज़रूरी है। एक सबसे अच्छा तरीका होता है अपने डाइट का अप्रूवल लेना, या तो आपके ट्रीटिंग डॉक्टर से या किसी ट्रेंड डाइटिशियन से। दोस्तों, किसी ने क्या खूब कहा है, When the diet is wrong, the medicine is of no use, and when the diet is right, medicine is of little need. बढ़ते हैं हम हमारे तीसरे हथियार की तरफ, जो है वेट लॉस। ऐसा देखा गया है कि 90% diabetes पेशेंट्स या तो ओवरवेट होते हैं या तो ओबीस होते हैं। एडीए की गाइडलाइंस के अनुसार अगर diabetes पेशेंट्स अपने एग्जिस्टिंग वेट से 5 से 7% वेट कम कर लेते हैं, जिसका मतलब है अगर मेरा वेट 70 किलो है तो 7% वेट लॉस मतलब अगर मैं अपना वेट 5 किलो कम कर लेता हूं तो बहुत हाई चांसेस है कि मेरी diabetes रिवर्स भी हो सकती है या मेरी diabetes से होने वाले कॉम्प्लिकेशन सिग्निफिकेंटली कम हो सकते हैं। मेल्स जिनका वेस्ट साइज 40 इंच से ऊपर होता है और फीमेल्स जिनका वेस्ट साइज 35 इंचेस से ऊपर होता है, ऐसे लोगों में diabetes होने के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं और diabetes के कॉम्प्लिकेशंस भी ज़्यादा हो सकते हैं। एक ही चीज़ याद रखिए, वेट लॉस के समय अनरियलिस्टिक गोल नहीं सेट करना है। हमने देखा है पेशेंट्स बहुत बार रैंडम डाइट फॉलो करते हैं, कुछ आर्टिफिशियल तरीके से कुछ पाउडर, कुछ चूर्ण, कुछ मेडिसिन लेके अपना वेट लॉस कर लेते हैं। वो कर तो लेते हैं, बट मेरे एक्सपीरियंस में और मैक्सिमम डॉक्टर्स और डाइटिशियंस के एक्सपीरियंस में ऐसे पेशेंट्स इस तरीके के वेट लॉस को ज़्यादा दिन सस्टेन नहीं कर पाते और वो फिर से उस तरीके का वेट रीगेन कर लेते हैं। कन्फ्यूशियस ने क्या खूब कहा है, it does not matter how slowly you go as long as you don't stop. धीरे धीरे किया हुआ वेट लॉस लॉन्ग टर्म में सस्टेनेबल रहता है और वेट लॉस करने के बाद आपको एक सेंस ऑफ अचीवमेंट मिलता है। पिछली बताई हुई दो बातें, डाइट और फिजिकल एक्टिविटी के साथ साथ अगर पेशेंट्स हफ्ते में 2 से 3 बार या तो जिम जा सके कोई रेजिस्टेंस ट्रेनिंग एक्सरसाइज करने के लिए या 2 से 3 बार योगा कर सके तो काफी हद तक सिग्निफिकेंट वेट लॉस अचीव कर सकते हैं। चौथा वेपन है डी एडिक्शन। बहुत बार पेशेंट्स अपने एडिक्शंस के बारे में, चाहे वो स्मोकिंग हो, टोबैको हो या अल्कोहल हो, या तो डॉक्टर को बताना ज़रूरी नहीं समझते या डॉक्टर को बताने से कतराते हैं। आपको ये बात याद रखना है कि आपके हर एडिक्शन के बारे में डॉक्टर को नॉलेज होना ज़रूरी है। ऐसा देखा गया है कि जो भी डायबिटिक स्मोकिंग करते हैं उन्हें खून की नस में बहाव कम होने की वजह से आगे की लाइफ में बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। उसी तरह से अगर डायबिटिक पेशेंट्स अल्कोहल का कंजम्पशन रेगुलर बेसिस पर ज़्यादा मात्रा में करते हैं तो उनको लिवर का नुकसान हो सकता है। स्मोकिंग, टोबैको और अल्कोहल के लॉन्ग टर्म इंप्लीकेशंस diabetes पे बहुत बुरे हैं। इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए अपनी डॉक्टर की मदद से एक ग्रेजुअल डी एडिक्शन प्रोसेस करना चाहिए और किसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व करके अपने आप को इन चीज़ों से दूर करना बिल्कुल मुश्किल नहीं है। बढ़ते हैं हम हमारे पांचवें पॉइंट की तरफ, जो है मेडिकल treatment.
आपके डॉक्टर आपको इवैल्यूएट करने के टाइम पे शुगर के साथ साथ कुछ और टेस्ट सजेस्ट करते हैं। वो टेस्ट करने से diabetes की वजह से बाकी शरीर के ऑर्गन्स पे कुछ इफेक्ट है या नहीं वो पता पड़ता है। डॉक्टर के दिए हुए प्रिस्क्रिप्शन के अनुसार आपकी ड्यूटी है कि आप आपका treatment रेगुलर लें। डॉक्टर के दिए हुए इंस्ट्रक्शंस, चाहे वो डाइट के हों, फिजिकल एक्टिविटी के हों या वेट लॉस के हों, रेगुलर बेसिस पर फॉलो करें। और अगर आपको बाय चांस किसी दवा से कोई तकलीफ हो रही है तो आपके डॉक्टर को प्लीज इन्फॉर्म करें। ऐसा देखा जाता है कि पेशेंट्स बहुत बार बिना डॉक्टर से पूछे अपनी दवाएं बंद कर देते हैं और फिर उनकी शुगर बढ़ने लगती है। ऐसा करना आपकी सेहत के लिए हानिकारक हो सकता है। आपको आपके डॉक्टर के साथ रेगुलर बेसिस पर कम्युनिकेट करते रहना चाहिए और उनकी दी हुई तारीख पर फॉलो अप करना जरूरी होता है। तो दोस्तों, जिन पांच weapons की मदद से आप diabetes पर विजय पा सकते हैं वो है regular physical activity, diet, weight loss, de addictions, regular treatment और फॉलोअप। जरूरत है सिर्फ एक ऑलराउंड एफर्ट की। Diabetes से परेशान होना नेचुरल है, पर अगर आपने देखा है दुनिया के बहुत फेमस फुटबॉलर्स, क्रिकेटर्स, सीईओज और बड़ी-बड़ी फेमस पर्सनालिटीज ने diabetes को मात दी है, तो आप भी दे सकते हैं। You need to fight diabetes and you will definitely come out of it. Friends, अगर आपको हमारी दी गई इंफॉर्मेशन पसंद आई है तो प्लीज इसे शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने कीमती कमेंट्स देकर हमारा उत्साह बढ़ाइए। हम इस तरह के इंफॉर्मेशन वीडियोस आपके लिए रेगुलर बेसिस पर बनाते रहेंगे। As a LifeBlyss team, we definitely believe that you can fight and defeat diabetes.